हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे सावित्रीबाई फुले जी के बारे में, who is regarded as the mother of Indian feminism. 1831 में 13 साल की उम्र में इनकी शादी होती है ज्योतिबाई फुले के साथ, जो कि इनकी पढ़ाई का जिम्मा उठाते हैं, और इसके बाद ये बनती है first female teacher of our country. इसके बाद सोशल रिफॉर्म्स की जगत में इन्होंने दो इंस्टीट्यूशंस को फॉर्म किया। सबसे पहले तो Satyashodhak Samaj and then in 1851 we have the Mahila Seva Mandal. उसके बाद अगर हम इनके राइटिंग्स के बारे में बात करें तो उसमें तीन राइटिंग्स हैं। सबसे पहले तो काव्य फूले, उसके बाद भवन काशी सुबोध रत्नाकर, और उसके बाद एक बहुत फेमस पोएम जिसका नाम है गो गेट एडुकेशन। तो ये कुछ बातें हैं जो इनके बारे में आपको पता होनी चाहिए। आज के दिन इनकी बर्थ एनिवर्सरी को महाराष्ट्र के अंदर बालिका दिन की तरह मनाया जाता है। So this was all, thank you so much.